हाँ जी, welcome back to another video of Google Sheet for Marketers course. Myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक Google Sheet टेम्पलेट को, जिसकी मदद से हम हमारे जो Buyer's Persona है उनको डिफाइन कर सकते हैं। देखिए, वैसे तो ये बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट है Buyer's Persona का, और इस बारे में मैंने भी अलग-अलग वीडियोस के अंदर अलग-अलग टाइम पे जो है वो चर्चा करी है कि Buyer's Persona क्यों क्रिएट किया जाता है और इसका मतलब क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको ये समझना है कि Buyer's Persona बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप कहीं पर भी एड्स वगैरह रन करने की सोच रहे हैं, कोई भी अगर आप ब्लॉग पोस्ट लिखने की सोच रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि उस मैसेज के थ्रू, उस ब्लॉग पोस्ट के थ्रू, उस एड के थ्रू, उस लैंडिंग पेज के थ्रू आप किसको एड्रेस कर रहे हैं। जब आपको ये चीज़ की क्लैरिटी होगी तो आप और बेहतर तरीके से अपने लैंडिंग पेजेस या एड कॉपीज या एड्स आप अपने डिजाइन कर सकते हैं, या आपकी जो ब्लॉग की कॉपी उसको आप लिख सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है कि Buyer's Persona आपको क्रिएट क्यों करना चाहिए। वही यहाँ पर भी मैंने मेंशन किया हुआ है, it will help you in tailor ads according to buyers persona as ad angles are very important today. जब आपको पता होगा कि आपका जो बायर है उसके डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, तो उन कैरेक्टरिस्टिक्स के अराउंड जो है वो आप डिफरेंट एड एंगल्स बना सकते हैं अपने Facebook Ads के पॉइंट ऑफ व्यू से, Google Ads के पॉइंट ऑफ व्यू से, या उन कैरेक्टरिस्टिक्स के अराउंड आप अपने लैंडिंग पेजेस के ऊपर उनके लिए बेनिफिट्स को मेंशन कर सकते हैं, जिससे कि अल्टीमेटली जो आपका आरओआई वगैरह है वो इंक्रीज होगा, आपके कन्वर्जन्स जो है वो बढ़ेंगे। अगर आप Buyer's Persona के अकॉर्डिंग जो है वो Strategies बनाते हैं तो आपका जो कस्टमर एंगेजमेंट है वो भी इंप्रूव होगा, और आप देखेंगे कि आपकी जो सीटीआर वगैरह की मैट्रिसेस होती है ना वो ऊपर की तरफ आपको जाती हुई दिखाई देंगी। इफेक्टिव कम्युनिकेशन, मतलब जिसको आप एड्रेस कर रहे हैं उसको प्रॉपरली आप अपना जो भी मैसेज है वो प्रॉपरली एड्रेस कर पाएंगे। Another benefit of Buyer's Persona is product development. जब आप Buyer's Persona क्रिएट कर रहे होते हैं तो आपको पता होता है कि भाई ये हमारे जो प्रोस्पेक्ट है ना उसके डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स क्या हैं, उनके हिसाब से आप देखते हो कि कहीं मुझे अपने प्रोडक्ट में, अपनी सर्विसेज में कुछ चेंज करने की जरूरत तो नहीं, कुछ ट्वीक करने की तो जरूरत नहीं है। तो प्रोडक्ट डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी Buyer's Persona बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो बहुत सारे लोग ना इस चीज को इग्नोर करते हैं कि वो Buyer's Persona को क्रिएट नहीं करते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा कि Buyer's Persona को बिल्कुल क्रिएट करें। आपको पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली आपका कस्टमर किस तरीके का है। देखिए, इसमें मैंने देखा है बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन भी आता है, उनको लगता है कि मेरा प्रोडक्ट और सर्विस इस टाइप के पर्सन के लिए भी हो सकता है, इस टाइप के पर्सन के लिए भी हो सकता है। तो इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि किसी एक प्रोडक्ट या सर्विस के लिए केवल एक ही Buyer's Persona बनता है। You can create multiple buyer persona also, right. So मैं टेम्पलेट दिखा देता हूं आपको, ये शीट भी मैं आपको दे दूंगा। तो यहाँ पर एक टेम्पलेट है Buyer's Persona की जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे पर्सोना 1 लिखा हुआ है, आप इसको डुप्लीकेट करके जो मैंने अभी आपको बात बताई है पर्सोना 2 आप इसको कर सकते हैं यहाँ से। सो एक सेकंड टाइप ऑफ पर्सोना जिसको आप एड्रेस कर सकते हैं वो भी आप यहाँ पर बना सकते हैं, राइट। सो पर्सोना में क्या हो गया, नेम आ गया, एज हो गया, आ, जो जेंडर है वो हो गया, रिलेशनशिप स्टेटस हो गया, होम मतलब उनका खुद का होम है या रेंटेड है, राइट, जॉब टाइटल हो गया, लोकेशन हो गई, सैलरी, बजट, एनिमीज, राइट।
ऐसी कौन सी चीजें, एनिमीज का मतलब यही नहीं कि भाई बस दुश्मन ही होंगे उनके कुछ, एनिमीज का मतलब उनको किन चीजों से डर लगता है, क्या उनके थ्रेट्स हैं, राइट। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मोर टेक सेवी एम्प्लॉयज या मैनेजमेंट उनका थ्रेट है। तो इस टाइप से आपको उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में मेंशन करना है जो आपको लगता है कि आपके प्रोस्पेक्ट्स के ये कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं। Heroes, work goals, approvals, right, कौन उनको रिकॉग्निशन देता है वर्क के ऊपर, फेवरेट ड्रिंक क्या हो सकती है उन लोगों की, ऐसे बहुत सारी चीजें जो है वो आप मेंशन कर सकते हैं। ये एट्रीब्यूट्स आप जो आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं अगर कोई, तो उन कस्टमर्स की डेटा को भी स्टडी करके तो उससे भी जो है वो आप यहाँ पर अपने Buyer's Persona के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनको डिफाइन कर सकते हैं। बट आपको एवरेज जो है वो लेना पड़ेगा बिकॉज हर एक इंडिविजुअल कुछ ना कुछ चीजों में तो डिफर करता ही है। तो आई बिलीव ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। ये शीट मैं आपको लिंक में दे दूंगा। फिर से मैं कह रहा हूं कि Buyer's Persona बनाए बिना आप एडवर्टाइजिंग या ब्लॉग पोस्ट लिखना शुरू ना करें, राइट। यू शुड नो कि आपकी मार्केटिंग किन लोगों के लिए हो रही है। So that's it for this particular video. See you in the next video. Till then, goodbye.